माप करिएगा दीदू, पर हमें जो बोल रहा है, सही बोल रहा है पेखी, कितनी छोटी सी बच्ची है, अपनी मम्मा पे हाथ उठा रहे दी, तो घलत है ना? अब यह देगा शाहा है, सान्वी को कितना बड़ा धक्का लगा है, आप सब यह क्यों नहीं देख रहे हैं? घर की मर्यादा को सान्वी समझे, और अभी जो किया ना, यह दुबारा ना कर अरे शाधाना बोला, घर की ओ मर्यादा, बच्ची समझे, अरे यहां सो जो बड़े लोग है, वो नहीं समझते हैं अनकिर्टी, और एक सच, सान्वी अभ है और हमारी बेटी है, जो आज इस घर में कुछ लोग मानने को तयार नहीं है, बेटा खरी है, उसका क्या है, किस किस को मैं समझा हूँ, अरे इतनी बड़ी बात सान्वी को पता चला है, तो उसे और समझाने की वज़ा, उसकी तक्ल पता चला है, और रही बात मर्यादा की अरे घर के कई ऐसे बड़े लोग नहीं समझते है, अरे उसे जब पता चला की कोई पायर उसकी मा है, तो वो कैसे बरदास कर पाएगी, और यह तनुजा बोले, एक मिनद, यह समझने और समझने का टाइम बरबात करके कोई फाइदा और उनने बोला, एक सकेंड, थोड़ा सांत हो जाएगी, मुझे अभी तक यह नहीं समझा रहा है, कि सांवी को यह सब बात पता कैसे चली है, और यह नैना जी नहीं बोला, जो भी है, जिन्नोंने भी सांवी को इस सब बताया, उसके इरादे तो सही नहीं है, अगी मुझे कौन हो सकता है, जो इतनी घटिया हर्कत करेगा सांवी को लेका आपने उससे सब कुछ बता दिया, तब अनुजा को बोलने जारे तब अनुजी ने बोला अची सरवानी चीजिए, अरे इतनी भी क्यान अफरत है उच्छोटी बच्ची से को जो आपने सब बता दिया, जो ले, एक काम करते हैं, हम जाकर देखते हैं, साम भी ठीक है यानि, देखते हैं, बात करना चाहते हैं, यानि, ठीक है, ये ममा गई, आप देखो इदर, लोग इपार इदर देखाओ, अधर देखाओ, सब टेंशन, फिर देखो इदर दादी बेठी, देखो इदर गुस्ये में गई, उठके, निकल के चली गई, सीडी पे, सब लोग टेंस कर हैं, देखो दादी भाग के लेकर पकड़के ला रही है उदर से, आओ भाग के जाद आधिक तरफ, तुम्ही निकल जाओ, ओके,